रिजल्ट थ्री है verify that the diagonals of any rectangle are equal in length. के एनी रेक्टेंगल है, ठीक है, एक रेक्टेंगल है जिसके diagonals क्या होंगे, इक्वल इन लेंथ आएंगे। सबसे पहले हम एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेते हैं एक प्लेन पर, ठीक है, ये एक प्लेन है एक्स वाई प्लेन, और इस पर एक रेक्टेंगल बना है। रेक्टेंगल कहाँ से बना है कि यहाँ पर इसका ए पॉइंट है और यहाँ उसका बी पॉइंट है, ठीक है, यहाँ इसका सी पॉइंट है और इसी के सामने यहाँ इसका डी पॉइंट है। इनको हम मिला मिला लेते हैं तो ये बन जाएगा बी और ये सी डी लाइन, ठीक है, ये एक रेक्टेंगल हमारे पास बन गया। अब इसके वर्टिसेस भी हमारे पास, सॉरी वर्टिसेस नहीं, इसके कोऑर्डिनेट्स भी हमारे पास गिवन है। ये है ज़ीरो ज़ीरो, ये है क्योंकि एक्स एक्स पर एक्स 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 एक्सिस पर ये ए है और वाई एक्सिस पर ये ज़ीरो है, और यहाँ पर ये इसके साथ इसके ये वर्टिसेस नहीं सॉरी कोऑर्डिनेट्स हमारे पास गिवन होंगे। और डी में क्या है, डी के मैं यहाँ लिख लेती हूँ, डी है zero and B, along x axis ये ज़ीरो है और वाई एक्सिस पे क्या है, ये बी है, ठीक है। ये हमारे पास इसके कोऑर्डिनेट्स हैं, ठीक है, इन वर्टिसेस के कोऑर्डिनेट्स हमारे पास गिवन है। और हमने प्रूफ क्या करना है कि जो diagonals इसके हैं, अब हम इसमें diagonals बनाएंगे। diagonals किस तरह बनते हैं, यानी कि इस ए से सी तक एक लाइन हम ड्रॉ करेंगे, ठीक है, ये हो गई एक डायगोनल, और इस बी से डी तक एक लाइन हम ड्रॉ करेंगे, ये है अनदर डायगोनल। अब हमारे पास इसमें गिवन क्या है, diagonals. सबसे पहले जब हम प्रूफ शुरू करेंगे तो प्रूफ में हमारे पास diagonals कौन कौन से हैं, जो ए सी लाइन है ये वाली line and B D line, they are what are the diagonals. Diagonals हमारे पास आ गए। अब हमने ये प्रूफ करना है कि ये दोनों diagonals क्या है, इक्वल इन लेंथ है। लेंथ का मतलब क्या होता है कि यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस और यहाँ से यहाँ तक का डिस्टेंस बराबर आ जाए। तो टू प्रूफ में क्या करना है, टू प्रूव यानी कि हमने इसमें प्रूफ क्या करना है कि ए से सी तक का डिस्टेंस बराबर आ जाए बी से डी तक के डिस्टेंस के। तो जब डिस्टेंस की बात आ गई तो इसमें अब हम डिस्टेंस का फार्मूला यूज़ करेंगे। तो हम लिख लेते हैं By using distance formula, ठीक है, by using distance formula, distance का फार्मूला क्या होता है, d is equal to x two minus x one whole square plus y two minus y one whole square और इसके ऊपर रूट है। ये डिस्टेंस का फार्मूला है। अब हमने फाइंड क्या करना है, फर्स्ट हमने लेफ्ट हैंड साइड पे क्या है, ए सी है, तो हमने distance between A C find करना है। ये बहुत आसान है, डिस्टेंस का फार्मूला तो आपको, आपको याद भी हो चुका होगा। और किस तरह फाइंड करते हैं ए सी। अच्छा, अब ए के आ, कौन से कोऑर्डिनेट्स है, ए के कोऑर्डिनेट्स है ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ मैं लिख लेती हूँ ए के कोऑर्डिनेट्स हैं, सॉरी कैपिटल ए ज़ीरो ज़ीरो, और दूसरा क्या है, सी है, तो सी के कोऑर्डिनेट्स कौन से कौन से है, ए बी, ठीक है, ए बी है। तो हम क्या करते हैं, जब हम डिस्टेंस फाइंड करते हैं तो सी वाले से ए वाले को माइनस करते हैं, यानी कि इस ए से इस ज़ीरो को माइनस करेंगे, इस बी से इस ज़ीरो को माइनस करेंगे। तो x two minus x one क्या हो जाएगा, A minus zero whole square plus B minus zero whole square, ठीक है। तो इससे क्या आ जाएगा, इससे आ जाएगा, ये ज़ीरो है यहाँ पे, तो ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस इसका ब्रैकेट ख़त्म करेंगे, ये हो जाएगा बी स्क्वायर और इसके ऊपर रूट। मतलब ये हमारे पास ए सी जो डायगोनल ए सी है उसका डिस्टेंस हमारे पास ये आ गया, ठीक है। अब हम फाइंड करते हैं B D, distance between B D और बी डी हमारे पास एक डायगोनल है, तो सेम इसी फॉर्मूले से यहाँ पर हम मैं लिख लेती हूँ इसके कोऑर्डिनेट्स, बी के कोऑर्डिनेट्स क्या है ए ज़ीरो, डी के कोऑर्डिनेट्स क्या है ज़ीरो और बी, यही है ना, ए ज़ीरो ज़ीरो बी, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, डी वाले से बी वाले को माइनस करेंगे, तो zero minus A whole square plus B minus zero whole square और रूट इस पर लगा दिया। डिस्टेंस हम फाइंड करेंगे तो यहाँ से माइनस ए हो जाएगा, यानी कि माइनस ए होल स्क्वायर, और यहाँ से आ जाएगा बी स्क्वायर और इनके ऊपर रूट आ जाएगा। बी टी का डिस्टेंस, तो इसका जब हम स्क्वायर हटाएंगे तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और ये हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस ये हो जाएगा बी स्क्वायर और इसके ऊपर रूट। तो ये हमारे पास क्या आ गया, Distance between B D, distance between B D हमारे पास ये आ गया and distance between A C हमारे पास ये आ गया। दोनों की वैल्यू सेम है तो प्रूफ हो गया कि जो ए सी डायगोनल है this is equal to B D diagonal. इन दोनों के डिस्टेंस सेम आ गए तो मतलब दोनों diagonals भी बराबर है, तो प्रूफ हो गया।